हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी का दोस्तो कि आप भी फिसिक्स बिल्कुल बेसिक से और सिंप्लिफाईड लो से पढ़ना चाहते हैं तो आये दोस्तो मैं शोवपश लिवास्थव स्वागत करता हूँ आपका फजिक्स टॉटोरियल गाइड पर दोस्तो इस चैनल पर आपको मिलेंगे क्लास 10 फिजिक्स रिलेटेड नोट्स NCRT सल्यूशन्स इंपोर्टेंट क्वेशन्स प्रेक्टिस क्वेशन्स एंड प्रीवेस यर क्वेशन्स दोस्तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है हेलो दोस्तो हुआ प्रेक्डिस क्वेशन्स दोस्तों in this video we are going to practice questions on electricity this video is helpful for both ICAC and CBSC Board students friends this is practice questions video so it is same for both votes when i will make PYQ video then it is separate for both votes let's start the video this is the first question here we go वाट इस दैसा यूनिट ओफ एलेक्ट्रिक पावर आपको दोस्तों क्या करना है आपको क्वेशन्स पहले वीडियो पॉस करके खुद सॉल्फ करना है फिर आपको आंसर देना उसका फिर आप वीडियो को और रिवाइग रिजियूम कीजिएगा फिर आप देखेगा कि आप आपका आंसर सही है यह नहीं क्योंकि आंगे numerical questions भी है थियोरी भी है तो आप पहले खुद आंसर कीजिए फिर आप वीडियो में देखा कि देखिएगा कि आंसर आपका सही है कि नहीं क्या है आपका सही आंसर वीडियो को pause करिए solve करिए मैं बताने जा रहा हूं इसका आंसर इसका right answer है what और joules second है जो वो कोई unit नहीं होती है joules होती है energy की और work की ampere होती है current की बट जो electric power है उसकी होती है what so the SI unit of electric power is what दोस्तों ये practice questions में आपको MCQs भी मिलेंगे short answers भी मिलेंगे long answers भी मिलेंगे so आप वीडियो के साथ बने रही है और ये एक practice set नहीं आपके ऐसे बहुत में practice videos डालोंगे जिसमें आप अच्छे से practice कर पाएंगे questions को so इसका answer था what let's go to next question so next question is two electric bulbs have resistance in the ratio one is to two if they are joint in parallel series the energy consumed in them is same time is in the ratio ये question अब ठीक कर लीजिए ये parallel नहीं है means हमने जब electric bulbs हैं जिनका ratio और resistance का one is to two और हमने जब उन्हें series में connect किया तो energy जो consumed होगी उसका ratio क्या होगा same time में आपको इसका answer देना है video को pause करिए और answer दीजिए so मैं answer बता रहा हूं आपको अब so correct answer is one is to two जिनका भी correct answer आ गया है बहुत बढ़िया और जिनका भी नहीं आया है उनको मैं solutions दिखाता हूं so देखिए हमें energy का ratio निकालना है जब हमें resistance का ratio दिया है so अब देख सकते है easy equals to p into t होता है अब आपको formula याद होना चाहिए क्योंकि अकर formula याद नहीं होंगे तो आप basic questions भी नहीं कर पाएंगे फिर देखिए हमने p का formula पड़ा है i square r वैसे बहुत formula होते हैं power के एक होता है v square upon r पर देखिए v square upon r v square upon r तब लगेगा जब कोई भी registers parallel में लगे होंगे पर जब भी कोई registers सीरीज में लगे होंगे तो आप p का formula लगेंगे पावर का formula लगेंगे i square r यापको याद रखना है कि ये दोनों formula में से आपको कब कौन सा यूज करना है को पता होना चाहिए सो question में हमें दियाता कि हमें series में connect की हैं सो series के लिए current same होता है तो i square r लगाएंगे और अगर ये दिया होता कि parallel में लगाएंगे तो v square upon r लगाते क्योंकि parallel में potential same होता है सो हमने ये formula लगाया i square r t सो आप देख सकते हैं जो current होता है वो same होता है series combination में तो i यहां पर same है और question में दिया है कि time भी same है सो आप देख सकते हैं आप इस formula से जब ये दोनों चीज सेम है तो आप देख सकते है energy is directly proportional to resistance means जो energy है वो directly proportional है किस चीज के resistance के सो जब ये directly proportional है सो जब हम इससे relation बनाएंगे तो क्या बनेगा e1 upon e2 equals to r1 upon r2 so r1 upon r2 की value हमें question में दिये 1 is to 2 तो इसका सही answer हो जाएगा 1 is to 2 यह बहुत basic question था so basically इसमें ये निकल के आता है कि आपको formula अगर याद है तो आप कुछ भी कर लेंगे so और ये formula कभ कहां use करना ये भी में बता चुका हूँ जब i2 r होगा तो आपको ये series में लगाना है और जब v2 upon r होता है वो आपनको parallel में लगाना है so आगे बढ़ते हैं next question है which of the following quantities have same value for all the electrical appliances connected in a house देखिए मैं को question बता देता हूँ एक घर में अगर electrical appliances हैं तो वो हर electrical appliances के लिए इन में से कौन सी quantity हमेशा same रहती है so वीडियो को pause करिए answer दीजिए मैं answer बताना जा रहा हूँ so correct answer voltage देखिए power इसलिए same नहीं हो सकती क्योंकि हर appliance एक अलग power पे काम करता है और resistance जब अलग power पे काम करता है तो resistance भी अलग होगा और current भी अलग होगा क्योंकि ये तीनों चीज एक formula से connect है P equals to I square R अगर एक चीज भी अलग हैगी तो बाकी चीजों को भी अलग होना चड़िए बट जो voltage है अब अपने घर में जिसे जो household है उसमें अपना वोल्टेज आता है वह 220 वोल्ट आता है और वह fix है वह अप्लाइंस के लिए सेम है सो वोल्टेज एक ऐसी quantity है जो सारे एलेक्रिकल अप्लाइंस के लिए house में लगे हुए वो सेम रहती है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला option है इस जनेरेटेटिट ओल्ली एफ फोल्टेज मेंस उसे हाई वोल्टेज पर ही बना आजाता है तो हाई वोल्टेज पर इसे ट्रांस्वर कर दिया जाता है बीच अप्षन है electricity सेट high वोल्टेज इसमें से राइट आंसर क्या है प्लीज मार्ट करिए वीडियो को पॉस्ट करके और दोस्तों जैसे मैं आपको electricity के question करा रहा हूं इसी तरीके से मैं मैं आपको बाकी chapters के भी questions कराऊंगा practice questions भी important questions भी दूँगा board के times में और जो PY की होते हैं वो भी आंसर बताने जा रहा हूं देखिए इसमें पहलो अप्शन इस जन्रेटेट अल्ली एठाइव वोल्टेज तो ऐसा नहीं है हम electricity को लो अगर बनाने की बात ही नहीं कर रहे हैं तो बात कर रहे हैं ट्रांस्मेशन की मतलब अगर है पावर स्टेशन से सेटी में अगर हमें लाइट लाना है तो उसमें तो उससे एक्सपेंसिव और उसका क्या मतलब यह यह उप्शन भी एर्रेलेबेंट है सी ओप्शन देखें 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 यहीं इसका आंसर है सी ओप्शन देखें देखें बिकॉज जब एनर्जी को रहे हम ट्रांस्फर करते हैं हाई वोल्टेज पर तो कम एनर्जी का लॉस होता है पावर् जहां पर बनती है means power station पर जो electricity बनती है उसको हम हाई वोल्टेज पर क्र देते हैं step up transformer की विदत से और जब तो से равно उससे low voltage पर फिर से कर देते हैं i.e.s कर देते हैं जो घर के appliance से हो चल सके so asse orange is timelines of emission wind high voltage let's come to the next question question is electric bulb is rated at 60 watt to 40 volt when it switches on the current flowing through it means आपको बताया गया है कि कोई एक electric bulb है जो 60 watt पे काम करता है means यह आपको power दिया है और 240 volt पे काम करता है means यह आपको voltage दिया है और जब यह switch on कर दिया है तो current की value क्या होगे आपको current की value का answer देना है इसमें से correct answer क्या है please mark करिये video को pause करके video को pause करियो question को mark करिए so right answer is 0.25 देखिए answer क्या है देखिए आपको P दिया है आपको V दिया है और आपसे IP पूछा है तो जब आपको यह पता है कि पूछा क्या और दिया क्या है तो आप उसके इसके according आप question से आप formula सोचिए तो फॉर्मला हमने पढ़ा है पी इकस टू वी आई हमें पी की वेल्यू दिए 60 वी की वेल्यू दिए 240 और आई हमें निकालना है तो 60 divided by 240 आप इसे solve करिएगा तो आएगा आपके पर 0.25 तो correct answer is 0.25 आपको समझ आ गया होगा तो यह तो हुए mcqs question अब थोड़े short answer questions देखते हैं चलिए अब इसके questions आपको सोचना पड़ेंगे देखिए means अब आपको अब आप वीडियो को सच में pause करिए और इसका answer अपनी copy में लिखिए आप pen paper लेके बैठिएगा जिसे कि आपको इसका answer आप लिख सकें और solve भी कर सकें देखिए अब piece of wire is redrawn by pulling it until its length is double find the new resistance means हमने किसी wire को मतलब पुल करके उसकी length कर डबल कर दिया तो इसमें इसका new resistance क्या होगा means अब resistance क्या हो जाएगा wire का पहले wire का resistance अगर आर रहा होगा तो अब जाब उसकी length को हमने खीच कर double कर दिया तो अब उसका resistance क्या होगा यह आपको बताना है means new resistance क्या यह आपको बताना है तो वीडियो को पॉस्ट करिए और answer दीजिए चलिए मैं आपको इसका answer बताता है मैं answer बताने के साथ-साथ solving के साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-साथ-सा- solution में क्या लिखा है देखिए आप समझिए length को double कर दिया तो length को double कर दिया तो volume तो change होगा नहीं volume क्या होता है किसी wire का cross section so volume of the material remains the same क्योंकि volume हमें से सेम रहेगा volume क्या होता है V is equals to A into L अब हमें पत यह होता है volume का formula so देखिए volume change नहीं होता है so अगर हमने length को change किया है तो length का change करने का जो effect है वो किस पर आएगा वो effect आएगा area पर so length change करने पर volume change नहीं होगा बट area change हो जाएगा और किस तरीके सोगा देखते हैं देखिए so when a length is double the area of cross section will get half means देखिए आपको मैं बताता हूँ जैसे देखिए यह दिया है वी जी कस टू a and to l यह formula होता है volume का so अगर हमने length को half कर दिया और हमें फिरसे से v करना है तो हमें sorry हमने length को double किया है अगर हमने length को double कर दिया और हमें दुबारा फिरसे volume को v ही रहना है तो हम area को आधा कर देंगे तो देखिए टू से टू कैंसल a and to l और a and to l को हमने week आता तो बापस means वही question आ गया न so volume हमेशा सेम रहेगा अगर हमने length को double किया है तो area आधा हो जाएगा अगर हमने length को four times किया है तो area one upon four हो जाएगा अगर हमने area को end time sorry length को अगर हमने end times किया है तो area one upon end times हो जाएगा so यह इसके पीछे का concept है if length and area are the original length and area means अगर हम l और a को माल ले है original length and cross section area हमने formula पढ़ा है r is equals to row l into a row l upon a so आप देख सकते हैं हमने इसमें length double कर दी देखे अब आपको यह question में नहीं दिया रहेगा कि area हमने आधा कर रहा या क्या कर रहा अगर आपको यह दिया गया है कि length आपने double कर रहे तो आपको अप खुदी समझ जाना कि volume same होता है तो area अपने आभी half हो जाएगा इसमें अपने आप देखे length को double किया तो area अपने आप हाफ हो गया तो यह उपर गया तो यह 4R हो गया means जो अब new resistance होगा वो new resistance पुराने resistance का 4 times हो जाएगा सो वैसे आप इसे कर सकते हैं बट इसकी ट्रिक भी है माल लीजे अभी तो आपको यह वैसे दिया theoretical questions में दिया है तो आप कर सकते हैं बट अगर आपको एक mcqs में दिया है और आपको जल्दी करना तो आप क्या करिए आप बस एक formula एद रखे आर is directly proportional to L square अब आप देखिए अब उनने length को double किया तो नया resistance क्या होगा यहाँ पर 2 रख दीजिए तो 2 का square तो हो गया 4 तो यह 4 times हो गया तो means 4R is the answer अगर यहां N times भी कर दें तो आप NR लिख दीजिएगा फिर इसका नया resistance NR हो जाएगा sorry N square R so means N square हो जाएगा means अगर कितना भी हम length को करेंगे तो जो resistance है वो L square times हो जाएगा जैसे कि हमने आप डबल किया तो यह 4 times होगे क्योंकि 2 का square होता है 4 I hope आपको यह trick समझ आई होगे पर यह trick आप तभी लगाएगा जब आप MC क्यूस कर रहे हो वरना आपको यही formula लगा के से solve करना होगा So इसी में अगर मैं आपको एक question दो कि हमने अगर length को 3 times कर दिया So area कितना हो जाएगा यह बताएगे आप और यह बताएगे कि new resistance कितना हो जाएगा So देखिए अगर length को 3 times कर दिया तो area 1 upon 3 हो जाएगा means अब area हो जाएगा अगर पहले area A है तो आप हो जाएगा A by 3 So 3 जब यह उपर जाएगा तो हो जाएगा 9 so means आजाएगा 9R So देखिए 3 था तो 9 हो गया means N square So आपको यह याद रखना है R is equals to L square So चलिए अब next question देखते हैं So next question है what do you mean by the statement a bulb is rated at 60 watt and 220 volt आप अगर दुकानों में भी जाते होंगे तो आप कोई भी एक अप्लाइंस ले रहे हैं तो इस पर यह लिखा रहता है कि अगर आप कोई भी material लेने जा रहे हैं जैसे बल्ब है उस पर लिखा रहता है 60 watt 220 वोल्ट So इसका मतलब क्या होता है यह ऐसे questions भी board में पूछे जाते हैं और आपके Monday टेस्ट में भी यह कम आ सकते हैं So answer दीजे इसका वीडियो पॉस करिए answer दीजे आपको यह theoretical question है तो आपको इससे समझाते हुए लिखना होगा Try करिए Try करिए So मैं बताने जा रहा हूं answer इसका So here is the answer The given statement means that the given valve consumes 60 joules of energy per second देखिए क्योंकि rated है न तो हमने देखी पड़ा था जो वह होता है power होता है Power का formula क्या होता है Power का formula होता है Power का formula होता है W upon T So देखिए 60 watt दिया है तो means power की value 60 watt है तो देखिए हम watt को क्या लिखते है 60 joules per second और यह joules per second को ही कहते हैं watt ठीक है तो यह joules per second है तो इसी से मैंने निकाला है कि यह जो bulb है वो कितनी energy consume करेगा 60 joules of energy per second when the applied voltage is 220 volt जब हम voltage कितना use करेंगे 220 volt तो आपको यह पता है कि what को हम क्या कहते है जूल्स तो इसी तरीके से सो बैसे यह questions मान लीजिए एक केस के लिए कि आपको उसमें हीटिंग एफेक्ट ऑफ करेंट एन एलेक्ट्रिक फ्यूज देखिए हमने पढ़ाता है हीटिंग एफेक्ट ऑफ करेंट ह is equals to I square RT तो इसका यूज क्या है एलेक्ट्रिक फ्यूज में आपको यह बताना है तो try the question pause the video देखिए अगर आपको questions नहीं भी आ रहे हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है मैं आपको बता दूँगा questions बट आप try करिए क्योंकि try try में भी कभी कभी आपका answer सही हो सकता है so video को pause करिए try करिए और इसी तरीके से आपको और भी chapters के videos मिलते रहेंगे यह तो भी starting है और मैंने अभी electricity chapter लिया क्योंकि यह हो चुका है अगर आपने इसकी videos नहीं देखिए अगर मेंस आप पढ़ना चाहते है इस chapter तो आपको इसका link इन videos का link description box में मिलेगा और अगर आप notes भी इसके लेना चाहते तो notes का link भी मैंने PDF में दे दिया है description box में दे दिया है PDF form में तो आपको इसके video lectures भी मिल गए इसके notes भी मिल गए और अब मैं आपको खुद इसके question practice भी करा रहा हूँ और हो सकता है कि मैं इसके एक दू lecture और बनाऊं practice पे तो आंज का मतलब क्या है हो रही है produce उसका क्या यूज हैगा वो देखते हैं तो देखिए use of electric fuse wire is also based on the heating effect of current means यह जो fuse wire की working है वो heating effect of current पे ही based है fuse wire is made from a low melting alloy means हम उसे fuse wire को इस material से बनाते हैं जो low melting होता है means थोड़ी सी भी heat provide करने पे no melt हो जाएगा देखिए when the large current passes through the circuit this fuse wire gets heated up and melts away as a result of which electric circuit is broken and further damage is prevented देखिए अब देखिए मैं आपको बिल्कुल डीटेल में बताता हूं देखिए जिसे माल लीजे हमारे घर में जिसे माल लीजे हमारे घर में 220 वोल्ट आ रहा है और 5 A की current हमारे घर में आती है बट क्या होता है कभी कभी क्या होता कि current माल लीजे जो limit है उससे exit कर गए माल लीजे 7 A का current आपके घर में आ रहा है और चाहिए अप्लाइंसे उसको कितना है 5 A तो यह जो required है उससे जादा ही आ रहा है तो इसके इसमें क्या होता है तो अगर अप्लाइंस की capability 5 A करेंट लेने की और अगर उसमें 7 A करेंट देंगे तो जो अप्लाइंसे वो खराब हो जाएगा तो इसी वज़े से आपके अप्लाइंसे या फिर जो भी आप material यूस कर र करते हैं सो इससे आपको अप्लाइंसे भी बज जाता है से के अंदर फिघूस वायर होता है वो फिघूस वायर को आपाएंस्का melting पॊंट बहुत लो होता है मतलब cucumbers depend low को एसे मेल्टिंग बनाते हैं जिसका मेल्टिंग नो होता है क्योंकि अगर माल लीजे जार्वा लिमिटस मुआ होता है चाहई चाहदा कर breakdown हो जाता है और circuit जब breakdown हो जाता है तो फिर current flow नहीं हो पाता और आंगे फिर damage भी नहीं हो पाता appliances का इसी वज़े से हम heating effect of current का use करते हैं electric fuse में means electric fuse किस तरीके से मतलब heating effect of current का किस तरीक से use electric fuse में वो मैंने आपको बताया है means इसमें हम क्या करते हैं जो fuse होता है वो हम low melting alloy का बनाते हैं जिससे क्या होता है जो heat produce हो रही है ज्यादा current flow होने से so इससे क्या होगा i2RT means ज्यादा current flow होगा तो heat भी produce होगी so heat produce होने से क्या है यह जो low melting wire है वो melt हो जाएगा और मेल्ट होने के बाद जो circuit ब्रेक हो जाएगा और जो further damage हो बच जाएगा फिर हम wire को replace कर सकते हैं so फिर से वो चालू हो जाएगा और मैंस अब आपका जो appliance हो बच चुका है और न क्या कहते यह यह पहली use किया जाता था आज कल अब हम mcb use करते हैं so i hope आपको यह question समझ आया होगा इन questions में आपको practice questions में आपको देखिए numericals और मतलब theory के अलावा conceptual questions भी मिल रहे हैं जिससे आपको concept की भी clarity हो जाए और आगर आपको आता है तो आपका revise भी हो जाए so here is the next question please try it pause the video and try it the question is an electric heater is used on a 220 volt supply and takes a current of 5 ampere means को एक electric heater है जो 220 volt पे work कर रहा है और उसमें जो current है वो 5 ampere की वो ले रहा है so इसमें क्या है हमें पहला question है इसका कि हमें power बतानी है और second question हमें cost बतानी है using the heater for one hour means अगर one kilowatt hour जो है उसका अगर 50 पैसे लग रहे हैं तो अगर हम उसे एक घंटे के लिए यूज करेंगे सो इसका cost क्या होगा सो देखिए आपको दोनों question बताना है चो प्लीज वीडियो को पॉस करिए और ट्राइ करिए ट्राइद क्वेश्चन और पॉस्द वीडियो त्राइट सो पावर तो कोई issue नहीं है पावर तो आप निकाली लेंगे देखिए आपको वी दिया है मतलब voltage दिया और आई दिया है सो पावर तो आप निकाल लेंगे वी आई से पीजिकस टू वी आई आई आपको इसलिए मैं कह रहा हूं आपको formula याद होना चाहिए अगर आपको formula कर दें तो आप questions भी नहीं कर पाएंगे so here is the answer जिनका answer आ चुका है बहुत बढ़िया answer आ रहा है पी आ रहा है 1.1 kilowatt and जो cost आ रही है वो आ रही 0.55 तो अगर आपका answer सही आ रहा है अच्छी बात है और जिनका नहीं आया है वो देखिए देखिए आपको दिखिए यहाँ प पावर का ऐसा कौन सा formula है जैसे आव वी और आई की help से पावर नकाल सकते हैं तो एक ही formula है P 212i तो हमने देखिए यहां पर वही फॉर्मला यूज किया है P is equals to V into I तो देखिए V केता है 220 और 5 Ampere तो V I से हमने निकाला तो यह आ गया 1100 Volt तो आप देखिए अब यहां पर यहां पर यह कॉस्ट हीटर की निकालना है तो देखिए अब हमें cost निकालना है second case में बढ़ देखिए इसमें लिखा है 1 kWh के हमें दिये है 50 पैसे तो यह जो power आई है हमें इसको kWh में change करना होगा तो हमने इसे 1000 से divide कर दिया तो यह आगे 1.1 kWh अब हमें निकालना है electrical energy consumed so means cost कैसे निकालेंगे cost हमें निकालेंगे electrical energy कितनी यूज हुई है और मतब कितने time के लिए यूज हुई है so उसमें हम 50 पैसे का multiply कर देंगे so जब हम 50 पैसे का multiply कर देंगे so हमें cost आजाएगी means हमने कितनी देर के लिए यूज की और एक घंटे का उसमें कितने पैसे है अब देख सकते हैं हमने electrical energy निकाली VIT से तो V यहाँ पे 20V यहाँ पे 5A और 1R के लिए हमने उसे यूज किया है so energy आगई है 1.1 kWh आप यह डारेक्ट भी रख सकते है P into T से तो P आपको दिया ही था मतब आपने निकाल लिया है 1.1 और T है वो 1R हैगा पैसे तो हमने 50 पैसे से multiply कर दिया तो आप देख सकते हैं 0.55 रुपी इसका answer आ चुका है I hope आपको यह answer समझ आ गया होगा और I think कि आपको questions की जो difficult मतब जो questions है वो आपको अच्छे लग रहे होंगे difficult तो नहीं कह सकते questions को बट यह है कि आपके papers में भी इसी तरीके के questions पूछे जाते हैं और और भी sessions आएंगे practice sessions उसमें अलग-अलग varieties के और difficulty level भी बढ़ेगा questions का वीडियो से बने रही है सो हेर इस दे नेक्स्ट क्वेस्टन फॉर हीटर रेटेट एट फॉर किलोवाट 220 वोल्ट कैलकुलेट मेंस अगर आपको आपको means power दी है और आपको voltage दिया है सब आपको यह सारे questions नकालना है यह चार questions दिया है इसमें means आप देखिए एक ही question के अंदर चार question है जो आपकी practice भी अच्छी खासी हो रही है पहला को current नकलना है दूसरे resistance नकलना है तीसरे energy consumed two hours में नकलना है और fourth है the cost if the one kilowatt hour is priced at 50 पैसे वैसे question है तो easy बट आप देखिए चार question दिये तो चार marks का यह आपका question हो चुका है माल लीजिए अगर minus 5 marks का भी हो सकता है क्योंकि इसमें question बढ़ा सकते हैं कम कर सकते हैं question को try करिए pause करिए वीडियो को try कर लीजिए चलिए मैं बताने जा रहा हूं इस question को तो देखिए आपको question में क्या दिया है for a heater rated at 4 kilowatt देखिए अगर आपको समझ नहीं आ रहा है कि क्या दिया है जैसे यहां पर पावर नहीं लिखा है तो बैट से आपको पावर दिया है तो अगर आपको units भी याद है कि किसकी unit क्या है तो आप उससे बता सकते हैं अब जैसे यहां पर पावर नहीं लिखा है बर्ट आपन को पता यह क्योंकि इूट्वाट है वह पावर की unit होती है तो आपको power दिया ह्यायं गेवेन और 2-20 volt means अपन को वोल्ट दिया है 20 सु है आपको इसको दिया है वी दिया है फहला कुशिन क्या आपका पहला कूशन है सब सबाइब करेंट कैसे निकालेंगे हमें एक ही फॉर्मला पता है पीजे इक्वल मिद्सटों आई इस वी विणर आई सब देख सकते हैं कि आपको उसमें निकालना कि इसमें अपको करेंट कि तो अगर आपको दिए 4 किलो वाट यह तो अगर आपको उसमें करना तो यह थमाइगर पॉजागा 4000 फोट और यह हो जाेगा 220 va pressure & यह अपका आँसर आ जाएगा देखिया देखिए अंसर देखिए करेंट निकालना है आइज इकस टू पी अपॉन भी पी दिया आपको 4000 वाट और यह दिया है 220 वोल्ट आप इसे सॉल्फ करेंगे तो आपका जाएगा 18.2 एंपियर देखिए सेकंड क्वेश्चन क्या है सेकंड क्वेश्चन है रिजस्टेंस ऑफ द वी क्वेश्चन आएंगे तो यह फॉर्मला है आपको रिजस्टेंस निकालना आपके पास वी है पी है तो देखिए कैसे निकालते है अपन तो देखिए रिजस्टेंस हो जाएगा देखिए आप उससे भी निकाल सकते है बट देखिए आपके पस करेंट आ चुका है और वोल्टे जा चुका है तो अब इससे भी निकाल सकते हैं वी आई से मीन्स हमने ओम स्लो से रिजस्टेंस निकाल लिया पर अगर आप वह फॉर्मला भी यूस कर सकते हैं पी इकस टू वी स्क्वेर अपॉन आर सो इससे भी आपका रिजस्टेंस आ जाएगा सो वी अपॉन है वी आपको 220 वोल्ट दिया आई अपन निकाल चुके हैं 18.2 सॉल्फ करने पर आ जागा 12.1 ओम स्वाई होब आपके दोनों आंसर आ गए होंगे आपके सब्म स्क front वैए सो नेक्स्ट कुेशन से और जी कंजींघ़ंड थे फॉन आप एकर आपको स्पार Π कर करेंगे तो आ कि एट्ट्रेम इसको देंगेंट 12isine सब्सक्राइब करने पर 8000 वाट आर आप इसको किलो वाट में चेंज करेंगे तो एट किलो वाट आर सो अब देख सकते हैं किस तरीके से सिंपली आपके आंसर्स आ रहे हैं कि नेक्स्ट है दा कॉस्ट इफ वन किलो वाट आर इस प्राइज डेट 50 पैसे देखिए अब आपकी जो एट किलो वाट आर है पर एक किलो वाट आर के आपके पैसे कितने हो जाएंगे अगर हम इसको रूपीज में चेंज करेंगे तो 0.50 एट से मल्टिप्लाइ करेंगे तो आ जागा 4 रूपीज मीज़ ये टोटल कॉस्ट कितनी आ जागी 4 रूपीज सो कॉस्ट निकालने के लिए बेसिकली क्या करना पता है एनर्जी इन्टू प्राइस कितना आपने एनर्जी कंजूम करी और एक जो यूनिट है उसका कितना प्राइस है सेम इसी तरीके से हम घर की भी जो लाइट आती है उसका भी हम कॉस्ट इसी तरीके से निकालते है तो तेरी याद है तो आपको तीनों केस्ट आजाएंगे डिफाइन दा फॉलविंग डेफिनेशन पूछी आपसे इस क्वेशन में पहला है वन एम्पेर दूसरा वन वॉट तीसरा वन वोल्ट आपको यह तीनों की डेफिनेशन आपको बताना है यह बहुत पूछा जाता है क्वेशन में यह वन मार्क में पूछा जा सकता है टू मार्क में पार्ट में पूछा जा सकता है फाइम मार्क में पार्ट में पूछा जा सकता है तो बेसिकली यह अच्छा क्वेशन है तो आप मतलब आप हैं तो बहुत क्वेशन बहुत सरल बट यह टाइप्स में पूछ तो देखिए 1 ampere क्या होता है अब देखिए हमें current की basically definition लेखना है current क्या होता है current होता है q into upon t तो यह होता है formula current का formula क्या होता है i is equals to q upon t q is equals to i t होता है न तो यह वह formula है तो हमें 1 ampere बताना है इसमें means हमें i को क्या करना है 1 ampere करना है तो अगर हम Q को भी 1 कर दें और टाइम को भी 1 कर दें तो solve होने पर क्या आएगा 1 upon 1 1 तो means अगर हम इसको 1 कूलाम कर दें और इसको 1 second कर दें क्योंकि कूलाम और second इसलिए क्योंकि इनका ये standard unit होती है तो solve होने पर क्या आएगा 1 ampere तो basically बस इसी से आप इसकी definition बना सकते तो देखिए 1 ampere when 1 कूलाम और चार्ज flows through the conductor in 1 second means यही 1 कूलाम upon 1 second जो मैंने अभी आपको बताया then the current passing through the conductor is 1 ampere तो आप देख सकते हैं बिल्कुर basic सी definition अगर आपको formula आदे हैं तो आप देखिए definition भी आप कर सकते हैं आराम से through the conductor is 1 ampere चलिए next step 1 watt so देखिए what कि स्की unit होती है power की तो power का हमें एक formula power के वैसे बहुत formula होते हैं और आप हर formula से definition दे सकते हैं बट यह बिल्कुर basic है जो इस formula से आप अच्छे से दे पाएंगे means आपको अच्छे से याद रहे कि इसमें अच्छा है सो देखिए power को हमें 1 watt करना है सो देखिए 1 watt करना है तो हमने work क्या कर दिया वन जूल कर दिया और जो टाइम में वन सेकंड कर दिया means जब भी कोई appliance वन जूल आफ एनरजी कोई consume कर लेगा वन सेकंड में सो इसी को क्या करेंगे 1 watt basically बस आपको definition याद करने की ज़रूरत नहीं है बस आपको formula याद है तो देखिए 1 watt क्या है when 1 joule of work is done in 1 second then the power consumed is equal to 1 watt means when 1 joule of work is done in 1 second then the power consumed is equal to 1 watt means P is equals to W upon T आपको formula याद होना चाहिए next है 1 volt तो 1 volt की definition देखते हैं देखिए 1 volt means potential difference की बात हो रही है आपे तो 1 volt क्या होता है देखिए जब 1 joule of work means जब 1 joule of work done होता है जब हम एक कूलम चार्ज को कोई एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर लाते हैं electric field में तो इसको कहते हैं 1 volt means 1 joule of work is done in taking 1 कूलम चार्ज from 1.2 another then the potential difference is called 1 volt देखिए आप इसका भी formula याद रख सकते हैं V is equals to W upon Q so W यहाँ पर आगा 1 joule और यहाँ पर sorry 1 joule और यह जो Q है वह जाएगा 1 कूलम means जब हम electric field में कोई एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर जब हम एक कूलम चार्ज को transfer करते हैं और energy अगर 1 joule खर्च हो रही है तो जो voltage आगा वह कितना आगा 1 volt so when 1 joule of work is done in bringing a unit positive charge from one point to another in an electric field then the potential difference is called 1 volt so I hope आपको यह answer आ गए होंगे बट आप अगर theory पढ़ रहे है मेरे साथ video lectures में तो आपको यह सारे question मतलब यह जो theory की questions है वो आपको आ जाएंगे so here is the next question 12th question a 40 watt lamp requires 0.18 82 ampere of current means कोई एक 40 watt की lamp है उसको इतना current चाहिए at 220 volts means 0.182 ampere of current at 220 volt while a 60 watt means कोई एक दूसरी lamp है जो 60 watt की है और जिसको current की requirement है 0.72 272 ampere at 220 volt means इसको 220 volt पे चाहिए 0.182 और इसको 220 volt पे चाहिए 0.272 if a 40 watt lamp and a 60 watt lamp means अगर हम इन दोनों लैंपों को connect करतें series में 220 volt line से so how many amperes of current will flow through each lamp means फिर अलग-अलग separately अलग-अलग lamp से कितना current flow होगा हमें ये बताना है so try करिए मैं आपको इसका बताऊंगा अगर आपको नहीं आ रहा है तो चिंता लेने की आपको बात नहीं है don't take tension अगर आपको questions नहीं आ रहा है तो मैं आपको बताऊंगा वीडियो से आप बने रही है ट्राय करिए वीडियो को पॉस करिए चलिए मैं आपको इसका आंसर बता रहा हूँ so देखिए अभी questions इतने बड़े हैं तो देखिए अब मैं आपको एक link बनाने की कोशिश करता हूँ आपसे पूछा क्या है current आपको कुछ नहीं पता आपको तो बस basic एक formula पता current का एक formula होता है ohms law से वी अपॉन वी जिकस टू आई आर so अगर हम i को subject बनाएंगे तो आओ जाएगा v upon r so हमें तो basically current चाहिए और हमें voltage और resistance की requirement है और voltage हमें question में दे रखा है 220 volt so means हमें जो काम करना हमें resistance का काम है तो हमें resistance निकालना है b means i hope आपको समझ आ गया होगा कि हमें basically current निकालना है current हमने ohms law से निकालेंगे v upon r क्योंकि एक formula होता है i equals to q upon t पर हमें time नहीं दिया है तो हम वह formula नहीं लगा सकते हैं एक ही formula बसता है i equals to v upon r और v हमें दिया है question में 220 volt r की हमें requirement है तो हम देखते हैं देखिए फिर हमने एक इसमें formula यूज़ किया यह पावर का formula है क्योंकि हमें question में power दी है और हमें पावर दी है और हमें क्या कहते है current दिया है कि उन्हें उस voltage पर particular voltage पर कितना current चाहिए तो यह formula बिल्कुल suitable है पी इकस टू आइ स्क्वेर आप देख सकते हैं से हमने आर निकाला 40 watt 40 watt lamp का मैंसे हमने resistance निकाला जो 40 watt की lamp है उसका सो इसका formula हमने इसी में values पूट कर दी तो आप देख सकते हैं हमने value पूट कर दी और answer कुछ आ रहा है resistance को हम सीरीज में connect करते हैं तो जो net resistance का formula होता है वो क्या होता है आर वन प्लस आ टू मैंस जितने भी resistance है उसका direct हम समका देते हैं तो इसमें भी हमने देखा देख है कि जब हमें आर वन मिल गया आर टू मिल गया तो हमने resistance निगाला तो हमने दोनों को एड कर दिया और दोनों को एड करने पर हमें यह मिला है 2018.6 सो दिख्या हमें resistance मिल चुका है और applied voltage हमें question में दिया गया था 220 वोल्ट सो हमें निकालना क्या है हमें current निकालना था basically formula लगा देंगे i is equals to v upon r और v हमने 220 वोल्ट रखा यहां पर हमने रखा 2018.6 सॉल्फ करने पर कुछ 0.109 एंपियर कुछ आ गया है तो दोस्तों हम चाहिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please वीडियो को like करिए और वीडियो को share करिए और तो दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe ने किया है तो please चैनल को subscribe कर लिजिए बैल आइगन को भी प्रेस कर दीजिए जिस इसी तरीके की वीडियो आपको मिलती रहे है ठेंक यू तो देखी दोस्तों इस question में से क्या पूछा गया है इस question में से equivalent resistance पूछा गया है A and B के बीच में सो दोस्तों यह रहा A point यह रहा B point आपको यह resistance solve करना है सो दोस्तों आप देख सकते हैं यह सारे resistance 6 ohm के हैं सो आप देख सकते हैं यह जो दो resistance है यह series combination में है तो अगर हम total resistance निकालेंगे तो 6 और 6 हो जाएगा 12 means यह जो equivalent resistance है first row का वो 12 आ जाएगा so क्योंकि series combination में जो formula होता है वो होता है R1 plus R2 और दोस्तों जब यह पूरा हट जाएगा और 12 ohm का resistance यह लग जाएगा तो 12 और 6 यह दोनों हो जाएगे parallel में फिर हम इसे parallel में solve करेंगे और parallel के लिए formula आता हो है 1 upon R1 plus 1 upon R2 तो 6 और 12 को आप जब इसे solve करेंगे तो आपको तो इसका correct answer है 4 ohm दोस्तों यह बिल्कुल basic question है यह two marks का question है चलिए अब आगे बढ़ते हैं next question देखते हैं दोस्तों चलिए दोस्तों next question आपकी screen पर दोस्तों वीडियो को pause करिए question को try करिए question हमसे कह रहा है two resistors of 4 ohm and 6 ohm अगर are connected in parallel और दोस्तों यह जो combination है वो six volt की battery से connect है जिसका कोई भी resistance नहीं है so हमें calculate क्या करना है current through the battery means हमें current की value निकालना है और हमें current निकालना है through each resistor और दोस्तों इस question में आपको diagram नहीं दिया गया है तो आपको diagram भी draw करना है तो चलिए दोस्तों वीडियो को pause करिए question को try करिए दोस्तों जिस तरीके से मैं आपको electricity chapter के practice questions करा रहा हूं इसी तरीके से मैं और भी chapters के practice questions करांगा so please आप चैनल को subscribe कर दीजे और वीडियो पसंदा रहा है तो please वीडियो को एक thumbs up दे दीजे चलिए दोस्तों अब मैं आपको इसका answer बताता हूं दोस्तों इस question में हमें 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 यहां पे current निकालना है हमें voltage दिया है और हमें resistance दिया है अगर हमें current निकालना है तो हमें ओम slow लगाया है और दोस्तों ओम slow होता है i z equals to v upon r वी हमें दिया था 6V और दोस्तों जो हमें रेजिस्टेंस होँ हमें total resistance रखना होगा so total resistance हम निकालेंगे हमें पता है question में दिया गया कि 4 और 6 ohm का दो resistor parallel combination में लगे हैं तो हम total जब निकालेंगे तो हम निकालेंगे 1 upon R1 plus 1 upon R2 फिर हमने LCM ले तो 12 आया और solve होने पर एक कुछ 12 अपॉन 5 आया जिसको हम solve करने पर 2.4 कह सकते हैं So total resistance आ चुका है 2.4 और हमें voltage दिया है 6 So हमें जब voltage पता है, resistance पता है तो हम current निकाल लेंगे ohms law की मदद से So I is equals to V upon R और यह solve होने पर कुछ 2.5 ampere आ जाएगा Means दोस्तों वो पूरे circuit में total current है, वो है 2.5 ampere दोस्तों चलते हम next पे, next part में हमसे यह पूछा किया है कि current बताईए हर एक register में तो हम जानते हैं कि जो parallel combination में connect हैं तो जब 6 volt की battery connect है parallel combination में तो दोनों registers में जो voltage होगा वो same होगा क्योंकि हमें पता है जो potential difference होता है वो parallel combination में same होता है, तो वी तो दोनों के लिए same रहेगा और register एक का 4 है और एक का 6 है और हमें current नकालना है तो हमने फिर से ohm slow लगा दिया है I1 is equals to V upon R1 तो वी तो दोनों के लिए same है 6 and 6 और एक के लिए 4 और एक के लिए 6 सो यह solve होने पर कुछ 1.5 and 1 amp आ गया है तो दोस्तों आप देख सकते हैं जो total current है वो 2.5 amp आ है और एक रेजस्टर में 1.5 जा रही है और एक में 1 सो अब add करने पर देख सकते हैं total आ रही है 2.5 तो means हमने जो नकाला 2.5 यह बिल्कुल correct है सो इसी के साथ हमां question हो चुका है done चलते हैं अब next question पर चली दोस्तों अब next question आपकी screen पर दोस्तों इस question में हमसे पूछा गया है equivalent resistance between A and B सो दोस्तों आप देख सकते हैं हमें equivalent resistance नकालना A and B के बीच में सबस्तों अब देख सकते हैं यह three और यह two यह two यह दोनों connect है series में सो इसका total हो जाएगा five सेम इसा तरीके से यह six और यह four our इसका total हो जाएगा ten और दोस्तों यह 30 दिया ही है सो दोस्तों यह total हो जाएगा 5 यह 30 और यह ten और यह तीनों parallel combination में connect हैं तो हमने इसमें parallel का formula लगाना है तो दोस्तों आप देखी सकते हैं हमने इसमें formula लगा है 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 तो 1 upon 5 plus 1 upon 30 plus 1 upon 10 यह solve होने पर कुछ आ जाएगा 10 by 30 means 3 ohm so total resistance Rav कितना आ जाएगा 3 ohm so question हो चुका है done चलते है next question पर चलिए दोस्तों next question है आपकी screen पर दोस्तों इस question में एक diagram दिया गया है इसमें effective resistance निकालना है और हमें reading of the meter means हमें current निकालना है so हमें इस question में निकालना है resistance and current so दोस्तों वीडियो को pause करिए question को try करिए pause the video try the question I hope दोस्तों आपने question try कर लिया होगा चलिए मैं आप इसका answer बता देता हूँ so दोस्तों आप question में देखी सकते हैं जो R2 और R3 है यह वो series combination में connect है तो हमने इसमें direct formula लगा दिया 2 प्लस 4 हो गया 6 ohm और दोस्तों जो हमने total resistance निकाला तो जो R23 means solve होने पर जो आया 6 ohm और जो R1 था 6 जो पहले से question में दिया गया था यह वो parallel combination में हैगा तो दोस्तों हुआ है जो दोस्तों यह solve होने पर जो R23 आया है और R1 वो parallel combination में है तो हमने से formal लगा है R1 प्लस 1 upon R1 प्लस 1 upon R2 तो 1 upon 6 प्लस 1 upon 6 यह solve होने पर आ जाएगा 3 ohm हमसे पहले पार्ट में यही पूछा गया था total resistance तो total resistance आ चुका है 3 ohm और दोस्तों second question में हमसे पूचा गया है current सो हमें V दिया गया था question में 6 और हमें resistance हमने निकाली लिया है 3 ohm सो दोस्तों हमें जब current निकालना है तो हमने simply formula लगा दिया V upon R सो दोस्तों हम देख सकते हैं 6 upon 3 हो गया 2 amp so current आ चुका है 2 amp चलिए दोस्तों next question आपकी screen पर दोस्तों इस question में हमें दो registers दिये गए हैं जो parallel combination में connect है first की value है 1 ohm and second की है 2 ohm और दोस्तों यह 2 volt की battery से connect है तो दोस्तों हमें इस question में क्या बताना है हमें इसमें बताना है what is the current flowing through each of the registers A and B सो दोस्तों इसमें बैटरी दी गई है 2 volt की और जो registers है वो है 1 ohm and 2 ohm सो दोस्तों वीडियो को pause करिए question को try करिए pause the video try the question I hope दोस्तों आपने question try कर लिया होगा चलिए अब मैं आपको इसका answer बताता हूं सो दोस्तों आपने question में देखी लिया होगा हमें दो register दिये हैं 2 ohm and 1 ohm का जो की parallel में connect हैं सो दोस्तों हमने जब इसे solve किया तो आया 2 upon 3 दोस्तों मैंने इसमें यह formula लगाया r1 plus r2 upon r1 plus r2 सो दोस्तों यह formula तब ही आता है जब आप इसे solve करते हैं 1 upon r1 plus 1 upon r2 को सो दोस्तों मैंने यहाँ पर direct formula apply कर दिया और answer आ रहा है 2 upon 3 मतलब rt की value आ रही है 2 upon 3 means total resistance आ चुका है 2 upon 3 और voltage हमें given है 2 volt और दोस्तों हमने इसमें total current निकाला ohms law की मदद से v upon r formula होता है तो दोस्तों 2 upon 3 upon 2 यह solve होने पर 3 ohm आ जाएगा और दोस्तों जब हम इसमें individual current निकालेंगे तो हमने first resistor में current निकाला है वो आया v upon r वी हमें दिया है 2 volt question में ही given है और पहला resistance है 1 तो यह solve होने पर आ गया है 2 और second question में second part में दोस्तों हमें 2 volt की battery है और 2 ohm का resistor है तो यह solve होने पर 1 आ चुका है तो दोस्तों आप देख चुके हैं जो individual resistance है उसे add करने पर हमें total resistance मिल रहा है means हमरा answer बिल्कुल correct है तो दोस्तों question हो चुका है done चलते हम next question पर चली दोस्तों अब next question आपकी screen पर question हमसे कह रहा है the figure shows a circuit when the circuit is switched on the emitter reads 0.5 ampere means आपको current की value दीए 0.5 ampere और आपको question में circuit given है और आपको निकालना क्या है आपको पहला part है गा इसमें value of r means यह जो resistor r connected की आपको value निकालना है second part अगर charge निकालना है आपको 3 ohm के resistor है means इस वाले resistor में आपको charge निकालना है और time आपको दिया है 120 seconds and third part है आपको power dissipated निकालना है 3 ohm के resistor में so दोस्तों इसके 3 part है so यह 3 marks का question है so दोस्तों please try करिए question को वीडियो को pause कर दीजिए question को try करिए चलिए दोस्तों I hope कि आपने question को try किया होगा चलिए मैं आपको इसका answer बताता हूं दोस्तों हमें पहले part में निकालना है r की value और हमें current given है and voltage given है so हमने इसमें ohm slow apply कर दिया तो 0.5 and 6 और दोस्तों जो resistance होगा वह हम total रखेंगे तो आप देख सकते हैं जो 3 और आर ओम का resistor है यह series combination में connect है और series combination में जो total resistance होता है वह होता है r1 plus r2 तो यह हो जाएगा 3 plus r सो दोस्तों यह solve होने पर कुछ 9 ohm आ चुका है तो r की value आ चुकी 9 ohm means जो r ohm का resistor है उसकी value है 9 दोस्तों और second part में हमसे पूछा गया था charge in the 3 ohm resistor सो दोस्तों चार्च का formula क्या होता है q is equals to i into t time हमें दिया था 120 seconds सो current हमने current question में भी given है 0.5 क्योंकि दोस्तों दोनों चीज हमें given है तो हमने q is equals to i t हमने formula लगा है value पूट करीं तो answer आगे 60 coulomb सो इसका correct answer is 60 coulomb और दोस्तों third part में हमसे पूछा गया था power dissipated in the 3 ohm resistor सो दोस्तों power का formula क्या होता है power का formula होता है वी आई बट दोस्तों हम यह question यह apply नहीं कर सकते क्योंकि हमें resistor में नकालना है हमें पूरे circuit का नहीं है वह में दिया गया है 0.5 तो इसका square हो जाएगा 0.25 यह कुछ solve वहने पर 0.75 watt आ चुका है तो दोस्तों तीनो पार्ट हो चुके हैं done question चली दोस्तों अब next question आपकी screen पे question हम से कह रहा है five resistors of different resistances are connected together as shown in the figure 12 volt battery is connected to the arrangement means आपको five resistors दिये गए हैं जो different combination में connect हैं और उसमें 12 volt की battery apply करी है तो दोस्तों आपको इसमें निकालना है total resistance in the circuit and total current flowing in the circuit means आपको resistance बताना और current बताना है तो दोस्तों मैं आपको इसका diagram बता देता हूं है तो दोस्तों यह रहा इसका diagram means आपको इसमें क्या निकालना आपको total resistance बताना और total current बताना है तो दोस्तों आपको diagram भी given है क्योंकि इनका एक terminal एक point से connect है और दूसरा तर्मिनल आपको रहा है और जो की दोनों में common है ओर यह भी निकालना है और यह निकालना है यह और ने में इसको क्या हो फार्मिल होता है वन उन और दोस्तों सॉल्व होने पर कुछ यह 8 ohm दे रहा है और दोस्तों हमने जब 345 इनको solve किया 1 upon r1 plus 1 upon r2 plus 1 upon r3 के formula से तो यह कुछ 10 ohm आ रहा है और दोस्तों हम देख सकते हैं यह solve होने पर आया जो 8 और यह solve होने पर आया 10 यह दोनों सीरीज में connect हैं सीरीज में इसलिए connect है क्योंकि इसका एक टर्मिनल दूसरे टर्मिनल के से connect है means इनका कोई common point नहीं है सो दोस्तों आप देख सकते हैं हमने इसमें total resistance के लिए formula r1 plus r2 10 plus 8 हो गया 18 तो इसका total resistance आ हो चुका है 18 ohm तो पहला पार्ट हो चुका है done next question में हमसे पूछा गया है current सो दोस्तों आपको पता है जब हमें voltage पता है मतलब 12 वोल्ट की बैटरी हमने apply करी है total resistance आई चुका है 18 तो वी पता है और पता है तो हम current भी आराम से निकाल लेंगे वी अपॉन आर के formula से means ohms law से सो यह कुछ आजाएगा 0.67 ampere सो दोस्तों question हो चुका है done आई दो चली दोस्तों अब next question है आपकी screen पे दोस्तों question को try करिए question हमसे कह रहा है electrical appliances rated 1500 watt means हमें power दिये और हमें voltage दिया 250 वोल्ट और हमसे दोस्तों पूछा गया है current drawn means हमसे आई पूछा गया है और दोस्तों हमसे electrical energy पूछी गई है और हमसे पूछा गया है cost तो दोस्तों इसमें electrical energy में हमें time दिया है 60 hours और जो cost है की per kilowatt आर गी वह है 2.5 तो दोस्तों try करिए question को वीडियो को pause करिए चलिए दोस्तों मैं आपको इसका answer बता देता हूं तो दोस्तों आप इसका answer देखते है answer है देखिए हमें P दिया है हमें V दिया है और हमें current नकालना है तो हम formula जानते है P equals to VI और इससे हम आई आराम से calculate कर लेंगे तो आई हो जाएगा पी अपॉन वी सो यह जागा 1500 अपॉन 250 यह कुछ आ जाएगा 6 Ampere means जो current है circuit में वह होगी 6 Ampere और दोस्तों हम जो electrical energy का formula जानते हैं वह होता है वी आई टी तो वी आई की जगह पर हम रख सकते हैं P सो यह formula हो जागा P T तो हमने जब इससे apply करा तो P T P क्या होगा 1500 और time है गा 60 hours और दोस्तों हमने इसे kilowatt hour में change करने के लिए हमने 1000 से divide कर दिया हो जाएका 90 kilowatt hour और दोस्तों थर्ड में पार्ट में हमसे पूछा गया cost जब हमें पर kilowatt hour की जो rate है वो दिया है 2.50 तो दोस्तों हम एक kilowatt hour तो यूज कर नहीं रहे हम कर रहे है 90 kilowatt सो जब एक kilowatt hour का price 2.5 रुपीज है तो 90 का कितना हो जाएगा 225 मेंस हमने simply multiply कर दिया और answer आगे 225 सो यह थर्ड तीनों पार्ट हो चुके हैं और question हो चुका है और दोस्तों I hope कि आपको एक question समझ आया होगा इस question में क्या पूछा गया है in the figure VI graphs experimentally obtained in different cases select the graphs for omic and non-omic registers दोस्तों इस question में आपको यह different graph दिये गए हैं तो आपको बस इसमें यह बताना है कि कौन सा graph omic register के लिए show कर रहा है और कौन सा non-omic register के लिए यह objective type question है तो दोस्तों question को try करिए आपको बस इसमें एक विए गिराफ की छोटी सी property पता होने चाहिए और अगर आपको पता है तो आप यह question जल्दी कर लेंगे तो दोस्तों try करिए question को वीडियो को post करिए question को try करिए तो दोस्तों I hope कि आपने try कर लिया होगा चलिए मैं आपको इसका answer बताता हूँ देखिए दोस्तों वी आई graph की ऐसी कौन सी property है जिससे हम यह question जल्दी कर सकते हैं तो वो है देखिए जो वी आई graph होता है means हम voltage और current में जब हम graph खीशते हैं graph draw करते हैं तो आप देखेंगे क कि स्च्रीट लाइन आता है और यह जर्ड्रीट लाइन सलोप होता है मींस ठीटा इंगल जो बना रहा होता है में छोण करता है resistance सो हमें बस यह याद रखना कि जो विए ग्राफ होता है इसका जो ग्राफ होता है वो एक स्ट्रेट लाइन होता है इंक्लाइन टू था टाइम एक्स एकसेज और दोस्तों और यह जो पास करता है सो जिसका भी ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन होगा वो, जो positively को कर रहा है और जो, ग्राफ एक कर्व होगा वो शो नॉन Do K references वो ऐसमें देख सकते हैं पहले ग्राफ विल्कुल सही है स्ट्रेट लाइन शो कर रहा है तो यह ओमिक रेजिस्टर का ग्राफ है और बी वाला भी इसमें ओमिक रेजिस्टर है क्योंकि इसमें भी एक स्ट्रेट लाइन है और आप ये ये वाला भी देख सकते हैं ये भी एक स्ट्रेट लाइन है तो ये तीनों ओमिक रेजिस्टर के शो कर रहे हैं और दोस्तों आपी C, D औ और Okay ढिक सकते हैं ये सारे करव कोई भी स्टेयट लाइन नहीं है मिन्स्थ यह ओमक्य रिजिस्टर नौनोऋ मक्य र particular में इस इन तो बेसिकल यह चो स्टेयट लाइन के ग्राफ है बेसिकलि यह रिप्रेसेंट कर रहे हैं कि यह मटेरियल ओम लाइन कर रहा है। और जो भी ग्राफ एक कर्व है वो यह बता रहा है कि जिस चीज का भी ग्राफ है तो वह अप्लाइंस ओम्सलोग को फॉलू नहीं कर रहा है हम इस क्वेशन में बस यही बताने था कि कौन सा ग्राफ ओमिक रेजिस्टर को शो कर रहा है और कौन सा नौन ओमिक को इस चलिए दोस्तों अब नेक्स्ट क्वेशन हैगा आपकी स्क्रीन पर क्वेशन को ट्राइ करिए वीडियो को पॉस करिए और दोस्तों आंसर दीजिए इस क्वेशन में आपसे पूछा गया है calculate the potential difference means आपनको V निकालना है required across a conductor of resistance 5 ohm to pass a current of 1.5 ampere means आपको resistance दिया है current दिया है और आपको V निकालना है तो दोस्तों आप इस question को करने के लिए आप एक formula सोचिए जो V, I, and R को relate कर रहा हो फिर आप question को easily solve कर लेंगे चलिए दोस्तों वीडियो को pause करिए पॉस्तों को try करिए पॉस्तों दोस्तों इसी तरीके से और भी वीडियो आपको मिलती रहेंगी तो प्लीज चैनल को subscribe कर लीजिए चलिए दोस्तों मैं आपको इसका आंसर बताता हूं I hope कि आपने try कर लिया होगा so here is your answer so answer क्या है देखिए आपको question में r दिया था 5 ohm और current दिया था 1.5 ampere और आपको v निकालना था तो हम ohm slow जानते हैं v is equals to ir so I hope दोस्तों कि आपको question समझ आया होगा basic था बिल्कुल ohm slow से था चलिए दोस्तों next question आपकी screen पर दोस्तों वीडियो को pause करिए question को try करिए यह एक अच्छा question है तो प्लीज आप इसे mark कर लीजिएगा अब यह question कैसे अच्छा है मैं आपको बताता हूँ question क्या कहता है a torch bulb when cold has one ohm resistance means जब torch bulb है जो वो on नहीं है on नहीं है तो heat भी produce नहीं हो रही है तो जो torch bulb है वो cold है और उसका कुछ resistance है one ohm it draws a current फिर हमने जब इसे source से apply किया तो हमने देखा कि current इसमें flow हो रहा है 0.3 ampere when glowing from a source of 3 volt means जब इसे हमने 3 volt की battery या किसी भी source है current का हमने उससे यह connect किया तो हमने देखा कि 0.3 ampere current इससे pass हो रहा है है तो आपको क्या करना है इस question में calculate करना resistance of the bulb means आपको resistance नकालना है bulb का when glowing देखिए आपको जो resistance question में दिया है यह आपको तब दिया है जब कोई भी current flow नहीं हो रहा था और आपको question में पूछा गया है resistance जब current flow हो रहा था और bulb glow कर रहा था और आपको यह reason बताना है कि difference क्यों है resistance में मिंस आप यह जब resistance निकालेंगे तो कुछ values आएगी वो resistance और यह resistance में फर्क क्यों है आपको यह explain करना है reason के साथ तो दोस्तों वीडियो को pause करिए question को try करिए Try the question, pause the video और दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो Please वीडियो को थमसब दे दीजे और प्लीज दोस्तों, वीडियो को शेर भी कर दीजे आ छलिए दोस्तों, I Hope कि आपने ट्राय कर लिया होगा छलिए अब answer देक्ते हैं 새로운 question का So, here is your answer देखिए दोस्तों आपको question में दिया गयता है कि हमने 3 वोल्ट की बैटरी से उसे connect किया गया है या किसी सोर्स से connect किया गया है हमने V की value 3 है और I की value 0.3 है हमें resistance निकालना है हमने फिर से ohms law apply कर दिया V is equal to I into R तो हमने अगर R को subject बनाएंगे तो V upon I और इस solve होने पर 10 ohm आ गया है और हमें question में दिया गया था जब torch bulb cold है तो 1 ohm उसका resistance है और अब जब bulb glow कर रहा है तो आप आ रहा है 10 ohm तो difference क्यों आ रहा है resistance का यह हमें बताना है इसका reason क्या है the reason for the difference in resistance of the bulb when cold and when it glows is that the resistivity of the filament of the bulb increases with the increase in the temperature दोस्तों हम resistivity की एक property जानते है कि temperature जो conductor की resistivity होती है उसकी एक property होती है कि जो temperature बढ़ाने पे उसकी resistivity increase हो जाती है तो दोस्तों यही इसका reason है कि जब हमने battery से current flow कराया तो current flow होने से heat produce होई और heat produce होने से temperature increase होई और temperature increase होने से resistivity increase हो गई तो इस वज़े से यह difference आया है I hope दोस्तों आपको question समझ आ गया होगा यह two marks का question है बट यह अच्छा question है इसलिए मैंने से यहां पर आपके सामने लाया हूँ तो दोस्तों प्लीज आप इसी तरीके से अच्छे questions practice करते रही है मेरे साथ चली दोस्तों I hope कि आपको question समझ आया यह एक objective question है बहुत easy है और which of the following statement does not represent ohms law means अब आपको यह बताना है कि इन में से कौन सा statement ऐसा है जो ohms law को show नहीं कर रहा है means ऐसा कौन सा statement है जो ohms law नहीं है तो दोस्तों इसका answer हैगा तो दोस्तों इसका correct answer हैगा डी option यह जो statement है यह इसका answer नहीं मतलब यह ohms law नहीं है i is equals to r into v नहीं होता है formula होता है i is equals to v upon r और यह बाकी तीनो statement ohms law show कर रहे हैं सो इसका right answer था डी option चली दोस्तों आगे बढ़ते हैं कि सो दोस्तों here is the next question दोस्तों यह भी objective question है बट दोस्तों आप वीडियो में बने रही है आपको इस वीडियो में short answers और long answers और different marks के questions भी देखने को मिलेंगे यह भी one marks के question है आपको two marks के मिलेंगे three marks के भी और four marks के भी सो दोस्तों वीडियो के साथ बने रही है चली दोस्तों question को try करिए वीडियो को pause करिए so question हमसे कह रहा है for which of the following substances resistance decrease with the increase in temperature means आपको यह बताना है तो किस केस में बताया यह किस केस के लिए होता है कि हम जब भी temperature को increase करेंगे तो merchant कम हो जाएगा कि जली दोस्तों ट्रभ एकर ही इसका ऑसर बटता हूं इसका करेक्ट टरे कार्बन कार्बन क्यों क्योंकि कार्बन सेम कंड़क्टर wr सेमि कंड़क्टर कि चैंहरे को च्छोटी सिप्रआटि पता होने चाहिए सो दोस्तों इसका correct answer हुआ C option carbon because carbon एक semiconductor है और temperature increase करने पे इसका resistance decrease हो जाता है I hope दोस्तों आपको एक question समझ आया होगा चलिए अब चलते है next question पे चलिए दोस्तों आप next question है आपकी screen पे इस type का question अभी हम कर चुके हैं इसी वीडियो में सो दोस्तों जल्दी से आप इसका answer बता दीजिए इसमें भी दोस्तों आपको आई-वी characteristic curve दी गए और आपको यह बताना है कि कौन सा omic है और कौन सा non-omic resistor को रिप्रेजेंट कर रहा है सो दोस्तों मैंने भी आपको बताया omic के लिए means omic क्या होता है omic means वह रिजिस्टर omic को फॉलू कर रहा है और omic फॉलू करने के लिए मैंने अभी आपको बताया जो वी आई का graph रहेगा वह हमेशा straight line रहेगा सो आप इसमें देखते ही बता सकते हैं कि जो d option है वह omic रिजिस्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है बाकि यह तीनों non omic रिजिस्टर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो दोस्तों यह basic छोटी सी property से अब अच्छे-च्छे questions कर सकते हैं और आपको graph भी याद हो जाएगा तो दोस्तों यह था इसका correct answer इसमें d option है वो रिप्रेजेंट कर रहा है omic रिजिस्टर को और जो a, b और c है वो रिप्रेजेंट कर रहे है non omic रिजिस्टर को चली दोस्तों आप next question है आपकी screen पर दोस्तों वीडियो को pause करिए question को try करिए मैं question पढ़ देता हूं the figure shows a circuit when the circuit is switched on the emitter reads 0.5 ampere means आपको current दिया है 0.5 ampere और आपको इस circuit given है question में so दोस्तों आपको इस question में करना क्या है आपको पहला part में करना है आपको जो यह r है इसकी आपको value निकालना है so दोस्तों पहले part में आपको r की value निकालना है और दोस्तों second part में calculate the charge passing through the 3 ohm resistor in 12 sorry 120 seconds means आपको यह 3 ohm है इसमें आपको current निकालना है और time आपको दिया है 120 seconds और दोस्तों जो third question है इसमें आपको power निकालना है 3 ohm resistor में so यह 3 questions है तो दोस्तों वीडियो को pause करिये question को try करिये और आपको इस question में current given है so pause the video try the question दोस्तों इसी तरीके के आपको और भी chapters के practice questions और video lectures और notes तीनों चीज़े मिलेंगी so दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो please दोस्तों चैनल को subscribe कर दीजिए share कर दीजिए और video आपको पसंद आ रही है तो please एक thumbs up दे दीजिए चलिए दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि आपने question try किया होगा और आपका answer भी आ गया होगा चलिए दोस्तों अब इसका solution देखते हैं तो दोस्तों यह रहा आपका solution दोस्तों आपको question में आपको जो वी है वो 6 वोल्ट की बैटरी आपको उसमें use हुई थी सो दोस्तों हमने जब इसमें ohm slow लगाया i is equals to v upon r क्योंकि दोस्तों हमें r की value निकालना है और v और i हमें दोनों given है इसलिए हमने यह formula लगाया है i हमें question में given था 0.5 और v हमें था 6 और r की जगे पे हम क्या रखेंगे total resistance सो दोस्तों आप देख सकते हैं जो 3 और जो r है means r ohm का resistance है वो दोनों series combination में connect है जो उनका total क्या हो जाएगा 3 plus r सो हमने r की value जगे पे क्या रख दिया 3 plus r सो दोस्तों जो हमने solve किया तो आप देख सकते हैं जो r की value आ रही है r की value 9 ohm आ रही है सो दोस्तों r की जो correct value है वो है 9 और दोस्तों second part में हमसे पूछा था current in 3 ohm resistor सो दोस्तों 3 ohm के resistor में हमसे current पूछा था sorry charge पूछा था सो दोस्तों charge का formula हमें सब को पता है q equals to it और time आपको दिया है 120 seconds और current उसमें जा रहा है 0.5 ampere सो solve उने पर आ जाएगा 60 koolam तो आपको q की value means charge की value आपको मिल चुकी है 60 koolam सो दोनों question हो चुके हैं done third पर चलते हैं third में आपको पूछा था power dissipated in the 3 ohm resistor सो power का formula हम सभी जानते हैं आप v i b लगा सकते हैं क्योंकि v b आपको given है i b आपको given है पर हमने यहां पर i square r लगा दिया सो देखते हैं दोस्तों 0.5 का square into 3 solve होने पर आगे 0.75 watt दोस्तों हमने इसमें v i इसलिए नहीं लगाया क्योंकि आप देख सकते हैं दोस्तों कि जो 3 और r है वो दोनों series में connect हैं तो दोनों में same current जा रहा है इसलिए हम यह formula नहीं लगा सकते हैं क्योंकि हमें 3 ohm के resistor में सिर्फ देखना था इसलिए मैं i square r का use कर रहा है सो दोस्तों answer आ रहा है 0.75 watt So I hope दोस्तों कि आपको question समझ आ गया होगा चलिए दोस्तों next question आपकी screen पर चलिए दोस्तों आप question पढ़ते हैं 5 resistors of different resistances are connected together as shown in the figure a 12 volt battery is connected to the arrangement means एक arrangement दी गई है इस question में वह आपको दिखाता हूं उसमें 12 volt की battery अपलाई करी है So दोस्तों आपको question में calculate क्या करना है आपको calculate करना है total resistance means आपको R निकालना है और आपको current निकालना है flowing in the circuit So दोस्तों हमें निकालना है total resistance and total current चलिए दोस्तों मैं आपको इसका figure बता देता हूं जो इस question में आपको दिया गया है So दोस्तों यह रहा कुछ figure इसमें हमने 12 volt की battery लगाई है और इसमें आपको total current और total resistance दोनों को बताना है So चलिए दोस्तों वीडियो को pause करिए question को try करिए Pause the video, try the question I hope दोस्तों कि अब आपका answer आ गया होगा चलिए दोस्तों अब मैं आपको इसका solution देता हूं So दोस्तों आप देख सकते हैं हमें पहले part में निकलना है total resistance So total resistance कैसे निकलेगा आप देख सकते हैं दोस्तों यह जो यह दोनों resistor है R1 & R2 यह connect हैंगे parallel में So हम इसे parallel combination से solve करेंगे और बाकी के 3D parallel combination में हैंगे So दोस्तों यह दोनों set parallel combination है तो हम इस parallel solve करेंगे So दोस्तों आप देख सकते हैं कि जो दोनों जो दोस्टों आप देख सकते हैं कि जो दोनों कॉम्बिनेशन यह दोनों यह दोनों पैरलल में हैं तो आप देख सकते हैं आर वन टू मींस हमने पहले वाले को सॉल्फ किया तो दोनों देखिए दोस्तों दोनों पैरलेल में हैं तो हमने इसे पैरलेल में सॉल्फ किया वन अपन आर वन प्लस वन अपन आर टू तो यह सॉल्फ होने पे कुछ एट ओम शो हो रहा है तो मींस एट ओम इसकी वैल्यू है और हमने इसी तरीके से 3,4,5 को भी solve किया तो आप देख सकते हैं 1 upon R1 plus 1 upon R2 plus 1 upon R3 हमने LCM लिया 60 आया और solve होने पर कुछ ही है 6 by 60 आया means 1 upon 10 आया तो दोस्तों हमें दोनों registers मिल चुके हैं इसकी value आई है 8 और इसकी value आई है 10 और दोस्तों आप देख सकते हैं बैटरी ये connect है तो आप देख सकते हैं ये जो पूरा combination है ये series में है series में है तो हमने दोनों को direct plus कर दिया R1 plus R2 से तो आप देख सकते हैं 8 plus 10 18 हो गया means ये पूरे combination की जो value आई है वो आई है 18 so इसका पहला answer हमें मिल चुका है जो पूछा था हम से total resistance so total resistance of this circuit is 18 ohm so दोस्तों next question ने current पूछा है अब दोस्तों हमें जब voltage पता है और हमें resistance आ चुका है हमा 18 ohm तो हम इसमें ohm से law apply करेंगे I is equals to V upon R so दोस्तों ये कुछ solve होने पे 0.67 ampere current आ चुका है so दोस्तों ये बिलकुल subtle questions था तो आप बस दोस्तों मेरे साथ question को try करते रहिए चली दोस्तों next question पे चलते है चली दोस्तों अब next question ने आपकी screen पे ये question combination of register से है so दोस्तों try करिए इस question को इस question में दो part है देखिए इस combination of register में आप हम पन को equivalent resistance बताना है किन किन के बीच c and d के बीच and a and b के बीच means c and d के बीच and a and b के बीच so दोस्तों pause the video try the question ये question बहुत अच्छा है इस तरीके के questions बार बार पूछी जाते है so please question को try करिए once again एक बार try करिए question को दोस्तों I hope दोस्तों आपको question try कर लिया होगा चलिए अब हम इसका answer देखते हैं और अगर आपको questions नहीं आ रहे हैं दोस्तों तो भी आप वीडियो से बने रही है क्योंकि जब मैं आपको इसका answer बताता हूं तो मैं आपको इसका solution भी समझा देता हूं so please आप वीडियो के साथ बने रही है चलिए अब मैं आपको इसका answer बताता हूँ So here is your answer ये था आपका question So question को देखते हैं और answer निकालने की कोशिश करते हैं चलिए दोस्तों आपको देखिए इस question में क्या दिया गया था आपको equivalent resistance पूछा है C and D के बीच में पहला part So देखिए दोस्तों जब question part में दिया है तो हम भी दोस्तों आप question को answer देखते हैं तो देखिए दोस्तों पहले part में हमसे पूछा गया है equivalent resistance between C and D तो देखते हैं दोस्तों C and D के बीच में equivalent resistance So दोस्तों आप देख सकते हैं अगर हम ये portion को cut कर दें तो आप देख सकते हैं ये per portion बचेगा ये हम हटा दें अगर question solve करने के लिए तो आप देख सकते हैं ये बचा है So दोस्तों आप देख सकते हैं अपने was on C and D के बीच में निकालना है तो आप देखिए इस तरीखे से move करिे So अप देख सकते हैं दोस्तों जो R4 है, R3 है और R2 है ये तीनों सीरीस कॉंबिनेशन में हैंगे और दोस्तों जब हम इन तीनों को सॉल्फ कर लेंगे तो कुछ रेजिस्टेंस आएगा वो रेजिस्टर ये जो थिरी ओम का रेजिस्टर है मतलब R5 है इसके ये पैरलल कॉंबिनेशन में है तो दोस्तों है जब सीरीस कॉंबिनेशन में हैं तो हमनेने हमें सीरीस कॉंबिनेशन एंत फॉर्मिला पता है, R1 प्लस R2 प्लस R3 तो हमने इसे जब वेल्यू पुट करें और हमने देखा कि ये 3 प्लस 3 प्लस 3, 9 हो गया है तो ये मतलब अगर हम ये तीनों लगाए यी या फिर हम इस प पैरलेल कॉम्बिनेशन वे इसलिए कि और कि ये जो सॉल्षपी पर 9 बना ये रही Dopull चैनल स्थे और इसमें इसका दूसरा प्रोइन सी 10 आप देख सकते solve वोने पर 4 upon 9 means 9 by 4 आ चुका है और solve वोने पर इसकी value 2.25 आ रही है और दोस्तों इसमें second part का answer नहीं है बट मैं आपको बता देता हूं दोस्तों हमने C और D के बीच में तो निकाली लिया था कितना 2.25 जब ये C और D के बीच में निकाल लिया 2.25 सो ये resistor ये जो 3 ohm और जो मतलब R1 और R6 है इन दोनों के series combination में हैगा सो हम तीनों को add कर देंगे सो 3 प्लस 3 हो जाएगा 6 6 प्लस 2.25 हो जाएगा 8.25 सो second वाले answer आजाएगा 8.25 सौरी यहां पर मैं solution लगा नहीं पाया बट मैंने आपको इसका answer बता दिया है सो बी option का answer एगा 8.25 सो आई होब दोस्तों आपको एक question समझ आया होगा easy था question basic से था बस हमें यह समझना चाहिए कि बस हमें diagram में यह देखना है कि कौन सा part series में connect है कौन सा part parallel में connect है फिर हम basically formula उसके according लगा के solve कर सकते है चलिए दोस्तों अब next question आपकी screen पे है दोस्तों इस question में आपको एक circuit दिया गया है और circuit में आप से यह पूछा गया है कि resistance बताएए between x and y तो दोस्तों यह question का answer आप मुझे comment box में दीजेगा यह आपका homework type है तो दोस्तों आप इसका answer मुझे comment box में दे सकते हैं तो दोस्तों इस question को try ज़रूर करिएगा अगली वीडियो में मैं आपको इसका answer बता दूँगा और solution भी दे दूँगा तो दोस्तों आप try करिए और इसका answer आप मुझे comment box में दे दीजेगा दोस्तों आपको दे सकते हैं